सुप्रभात बच्चों। बच्चों, हमने टोपी वाला और बंदर कहानी पढ़ी थी ना? आज हम इसी कहानी के बारे में कुछ बातें करेंगे, ओके? बच्चों, टोपी वाले की टोपियाँ किसने ले ली थी? कहानी में टोपी वाले की टोपियाँ किसने ले ली थी? यस, बंदरों ने। बंदरों ने टोपी वाले की टोपियाँ ले ली थी। बच्चों, इस कहानी में बंदर कहाँ रहते थे? इस कहानी में बंदर कहाँ रहते थे? बंदर पेड़ पर रहते थे। बच्चों, बंदरों का स्वभाव कैसा होता है? बंदरों का स्वभाव नकलची होता है। बंदर नकलची होते हैं। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, समय चाहे जैसा भी हो, हमें समझदारी से काम लेना चाहिए। ओके? धन्यवाद बच्चों।